दोस्तो जब हम नया नया फोन लेते हैं तो वहाँ पर हमें बहुत सारी दिक्कते आती हैं जैसे कि हम अगर प्ले स्टोर से कोई एप डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पर वो एप आसानी से इंस्टॉल हो जाता है हमारे फोन में लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर हम किसी और link से अपना app डाउंलोड कर रहे हैं, कोई भी app डाउंलोड कर रहे हैं, जो कि वो play store से डाउंलोड किया हुआ नहीं है, तो वहाँ पर install नहीं हो पाता है, और उस पर लिख कर आता है, app not installed, तो दोस्तों ये परिशानी, ये दिक्कत जो है, वो इतनी बड़ी दिक्कत नहीं है इसमें थोड़ी सी हमें सैटिंग करना पड़ेगी अपने फोन में और उसके बाद हम कोई भी एप अपने फोन में असानी से इंस्टॉल कर सकते हैं तो दोस्तो बने रहें इस वीडियो के साथ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम इस दिक्कत को दूर कर सकते हैं दोस्तों मेरा नाम है सहिफ इंत्याद आप देख रहे हैं Skyking Technical चलिए इस वीडियो को शुरू करें दोस्तों हमें क्या करना होगा हमें थोड़ी सी setting करना होगी अपने phone में उसके बाद हम कोई भी app install कर सकते हैं चाहें वो play store का हो या चाहें वो किसी और कहीं से भी आपने download किया हो वो भी आसानी से आपको phone में install हो सकता है अगर आपको ये दिक्कत आ रहे है आपको ये दिक्कत फेस करना पड़ रहे है दोस्तों मैं आपको बताता हूँ अपने mobile की screen की तरब तो दोस्तों हमें क्या करना होगा हमें जाना होगा सबसे पहले अपने phone की settings दोस्तों फोन की हम setting में जाएंगे तो वहाँ पर एक हमें option मिलता है जिसका नाम है Google हमें इस पर click करना है click करने के बाद दोस्तो हमें बहुत सारे options यहाँ पर मिल जाते हैं लेकिन हमें क्या करना है हमें security के option पर click करना है security के option पर जब हम click करते हैं तो यहाँ पर दो option हमें देखने को मिलते हैं जैसे कि find my device और google play protect दोस्तो ये दो options हमें देखने को मिलते हैं तो हमें क्या करना है नीचे वाले option पर click करना है दोस्तो जैसे हम नीचे वाले option पर click करेंगे तो यहाँ पर हमें एक setting का option मिल जाता है यहाँ पर हम click कर देंगे दोस्तो setting के option के बाद हमें दो option मिलते हैं जैसे कि scan apps with play protect और नीचे जो है वो दूसरा option improve harmful app detection दोस्तो ये दो option मिलते हैं हमें क्या करना होगा जो पहला वाला option है वहाँ पर हमें इसे turn off कर देना है दोस्तो turn off करने के बाद हम कोई भी app आसानी से install कर सकते हैं हम अपने phone में जो के install नहीं हो रहाता पहले वो अब आसानी से हो जाएगा तो दोस्तो बस इतनी ही setting करना है हमें अपने phone में उसके बाद कोई भी app हमें install कर सकते हैं basically ये setting इसलिए होती है क्योंकि जो harmful app होते हैं जो किसी और source download किये हुए app होते हैं तो वो जो app होते हैं वो secure नहीं होते हैं इसलिए ये protection service हमें phone से ही मिल जाती है दोस्तो जब आपका app install हो जाए उसके बाद वापिस से आप इसको turn on कर सकते हैं क्योंकि कोई भी harmful app आपके phone में install ना हो पाए तो दोस्तो ऐसे हम आसानी से install कर सकते हैं कोई भी app अपने phone में दोस्तो मैं समझता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें स्काइकिंग टेकनिकल चैनल को और ये वीडियो शेर करें अपने friends के साथ मिलते हैं ले वीडियो में तब तक के लिए बवाए